स्वागत है आपका MATH SIKHO चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग टॉप 20 Gk MCQ की बात करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि top 200 MCQ मैंने स्टार्ट किया है और ये पार्ट थ्री है। अगर आपने पार्ट वन और टू नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहाँ पे आपको मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के प्लेलिस्ट पे भी जाके आपको ये videos मिल सकते हैं। तो ये पार्ट थ्री है। आज के इस वीडियो में टॉप 20 Gk MCQ हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि हर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चाहे वो Bihar SI का एग्जाम हो, RRB NTPC का हो, Group D का हो, या कोई भी एग्जाम हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगर आपको इस वीडियो का नोट्स चाहिए तो आप इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं और व्हाट्सअप ग्रुप हमारा Join कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो को जितना हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए। आपके लाइक और शेयर से हमारा हौसला बढ़ता है, तो लाइक और शेयर जरूर कर दें। और जो लोग भी हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल का आइकन में दबा लें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए आज का सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि लास्ट में कुछ क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसका सही आंसर देकर आप पैसा भी कमा सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों अगर आप railway NTPC group D, Bihar SI, Uttar Pradesh SI, RPF, police, SSC GD constable किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए साइंस का स्पेशल पीडीएफ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से आपको 50% गारंटी कॉमन क्वेश्चंस मिल जाएंगे आपके एग्जाम्स में। यहाँ से आपको भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान तीनों शाखाओं से 2000 से भी चुनिंदा अति संभावित प्रश्न बनाए गए हैं, जो कि 2019 में आपके लिए आने की संभावना रखते हैं। यहाँ पे चैप्टर वाइज आपको क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको 20 ऑनलाइन मॉक टेस्ट मिल जाएगा, जिससे आप तैयारी अपनी जांच सकते हैं कि आपने कितनी तैयारी की है। इस बुक की कीमत सिर्फ और सिर्फ पैंतीस रुपए है। अगर आपको ये बुक खरीदना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इस बुक का लिंक दे दिया गया है, वहां से आप खरीद सकते हैं। अगर आप नीचे दिए हुए लिंक से खरीदेंगे तो सिर्फ और सिर्फ आपको पैंतीस रुपए देने पड़ेंगे। तो ये बुक जरूर खरीद ले, क्योंकि यहाँ से फिफ्टी परसेंट गारंटी आपको क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा एग्जाम्स में। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देख लीजिए आज का। 1932 के पूना समझौते के साथ किसका सीधा संबंध है? चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, आपको मिलता है तीन सेकेंड। फटाफट आपको जवाब नीचे कमेंट करके देना है। 1932 के पूना समझौते के साथ किसका सम, सीधा संबंध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारतीय दलित वर्ग का सीधा संबंध है। क्वेश्चन नंबर दो, इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केरल। दोस्तों रोज रात नौ बजे लाइव टेस्ट आता है, लाइव मॉक टेस्ट दिया जाता है, जीके का टेस्ट लिया जाता है। यहाँ पे आपको साइंस, पॉलिटी, हर एक चीज़ का जीके का क्वेश्चन मिल जाएगा। तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Kerala. Question number third, the story of the integration of the Indian states पुस्तक नाम किसने लिखा?
The story of the integration of the Indian states नामक पुस्तक किसने लिखी है? क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर हो जाएगा option number D, VP Menon. VP Menon. Question number fourth आपके सामने, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? ताप्ती, गोदावरी, नर्मदा या कृष्णा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Narmada. Narmada नदी पर स्थित है सरोवर परियोजना। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फाइव, पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? बहुत बार पूछा गया एक क्वेश्चन, पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? दोस्तों वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो शेयर जरूर कर दे अपने दोस्तों के साथ, और बिना लाइक के इस वीडियो को ना जाए प्लीज, तो लाइक जरूर कर दें। क्वेश्चन नंबर फाइव, पेरियार जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Karnataka. Karnataka में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोनार झील किस राज्य में स्थित है? झील, नदियां, तट, इनसे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो आज का वीडियो उसी के ऊपर है। तो लोनार झील किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र में स्थित है लोनार झील। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने दिख रहा होगा, किसी क्षेत्र को अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे है? ये पॉलिटिका का क्वेश्चन है, पॉलिटिका संसद का, संविधान का। तो किसी क्षेत्र को अनुसूचित और जनजाति क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसे है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति को है। Question number eight, Asiatic Society की स्थापना कब हुई थी? चार ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में, 1784 में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन, हड़प्पा की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हड़प्पा की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? तो, तो फटाफट आपको नीचे कमेंट करना है। रोज रात नौ बजे लाइव आ जाया करें क्योंकि लाइव टेस्ट शुरू हो जाती है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। पीडीएफ चाहिए इस वीडियो का या बाकी सारे जीके जीएस का, तो नीचे दिया हुआ व्हाट्सअप नंबर उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। फटाफट इसका जवाब देना है, वीडियो को लाइक किया बगैर ना जाए। क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Rai Bahadur Dayaram Sahni को हड़प्पा की खोज का श्रेय जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय संविधान के अधिकांशतः भाग संशोधित किया जा सकता है किसके द्वारा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारा जो संविधान है, भारतीय संविधान है, उसका अधिकांशतः भाग संशोधित किया जा सकता है कब, कैसे? क्वेश्चन नंबर टेन, आपको पूरा ऑप्शन पढ़ना है।
चलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सिर्फ संसद के द्वारा। सिर्फ अकेला संसद चाहे तो भारतीय संविधान के जितने भी भाग हैं, मैक्सिमम भाग, उसका संशोधन किया जा सकता है, उसको चेंज किया जा सकता है, उसमें बदलाव लाए जा सकते हैं। Question number eleven, Asiatic society की स्थापना कहाँ की गई, यह कहाँ स्थित है? सत्रह सौ चौरासी में इसकी स्थापना की गई थी और यह कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन आपके सामने है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कोलकाता में। कोलकाता में स्थित है Asiatic society. Question number twelve, Chandragupta Maurya अपने अंतिम दिनों में किस धर्म का अनुयायी बन गए थे? चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम दिनों में किस धर्म के अनुयायी बन गए थे? क्वेश्चन नंबर बारह, चार ऑप्शन आपके सामने है, जैन, वैष्णव, बौद्ध या शिव। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, जैन धर्म के अनुयायी बन गए थे। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कम से कम यहाँ ये क्वेश्चन दो से तीन बार रिपीट किया गया है। आपका Bihar SI ले लें या फिर NTPC के एग्जाम में ये दो से तीन बार रिपीट किया गया है, हर साल ये क्वेश्चन कॉमन पड़ता है। तो जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा option number A, Karnataka, Karnataka में स्थित है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब हुई थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब हुई थी? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। चलिए और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1953 में संगीत नाटक अकादमी की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके सामने है, हड़प्पा में किस वस्तु का उत्पादन सबसे अधिक होता था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हड़प्पा में किस वस्तु का उत्पादन सबसे अधिक होता था? मुद्राएं, जौ, कांस्य या कांस्य औजार या फिर कपास। चार ऑप्शन आपके सामने है। हड़प्पा में किसकी कौन सा ज्यादा होता था? मुद्राएं, जौ, कांस्य औजार या कपास। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कपास। यहाँ पे कपास की खेती ज्यादा होती थी, कपास लोग ज्यादा उगाते थे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हिस्ट्री से क्वेश्चन है, हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी, कब की गई थी? हंटर आयोग की नियुक्ति कब की गई थी? यहाँ पे ईस्वी नहीं पूछा गया, किस घटना के बाद की गई थी हंटर आयोग, हंटर कमीशन आपने सुना होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, चार ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट आपको कमेंट करना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। जलियांवाला बाग हत्याकांड जब हुआ उसके बाद हंटर कमीशन भारत आया था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके सामने है, मेगास्थनीज किसका राजदूत था? वेरी इजी क्वेश्चन और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मेगास्थनीज किसका राजदूत था?
करेक्ट आंसर और option number C Seleucus. Seleucus का राजदूत था मेगास्थनीज। क्वेश्चन नंबर 18, भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है ये वाला। जितना स्टार करना है उतना स्टार कर लीजिए। नोट्स चाहिए तो नीचे व्हाट्सएप नंबर में कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको नोट्स मिल जाएगी। और क्वेश्चन नंबर राइट एटीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो ये है ऑप्शन नंबर डी, जोग जलप्रपात। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने है, भारतीय नाट्य संस्थान कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारतीय नाट्य संस्थान कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर 19 राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली में स्थित है भारतीय नाट्य संस्थान। क्वेश्चन नंबर 20, भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट यानी झीलों का जिला, झीलों का जिला के रूप में किसे जाना जाता है? भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में किसे जाना जाता है? Question number 20 correct answer है ऑप्शन नंबर ए, नैनीताल। आप सभी को पता होगा, तो इसे जो है लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में जाना जाता है भारत का। क्वेश्चन नंबर 21, प्रख्यात सांस्कृतिक केंद्र भारत भवन कहाँ स्थित है? Most important question, Bharat Bhavan कहाँ स्थित है? यह एक सांस्कृतिक केंद्र है जैसा कि आप देख सकते हैं, और भारत भवन कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भोपाल में। कहाँ स्थित है? भोपाल में स्थित है भारत भवन। चलिए अब बात करते हैं कल के क्विज के आंसर का। जो कल जो क्विज पूछा गया था उसका क्वेश्चन था कि ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का बादशाह कौन था? तो वो थे ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, अकबर थे। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का बादशाह अकबर थे। और इसका सही जवाब सभी ने दिया है, मगर जो सबसे पहले जवाब दिए हैं उनका नाम है, आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। कॉन्ग्रेचुलेशन टू हिम। चलिए अब बात करते हैं आज के क्विज के आंसर का। तो आज का जो क्विज का क्वेश्चन है वो आप देख सकते हैं कि चीन की ग्रेट वॉल का निर्माण किसने कराया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जवाब जिसने भी सबसे पहले नीचे कमेंट करके दिया उसे इनाम मिलेगा हर बार की तरह। तो आज के क्विज का आंसर फटाफट आपको देना है कि चीन की ग्रेट वॉल का निर्माण किसने कराया था, ली ताइपू, लाओत्जे, सी हुआंगती या कन्फ्यूशियस। तो दोस्तों ये था आज का टॉप ट्वेंटी जीके MCQ, जो कि हर एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये पार्ट थ्री था, पार्ट वन और पार्ट टू जरूर देख लें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या फिर चैनल के प्लेलिस्ट पर जाइएगा तो बहुत सारा जीके जीएस वीडियो मिला, मिल जाएगा आपको। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए, नोट्स लेते रहने के लिए आप हमें seven zero double four three two three one seven three पर व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और वीडियो डेली पाने के लिए आप लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जितना हो सके वीडियो को लाइक कर दीजिए, दिल खोल के लाइक कीजिए, दिल खोल के शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.